हे नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल invest For Wealth में। दोस्तों बात करेंगे कल मार्केट कैसा रहेगा, कौन से stocks में आप ट्रेड कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ने से पहले चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर हिट कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। सो गाइस, सबसे पहले अगर हम bank nifty की बात करें, आज का डे मार्केट ओपनिंग कहीं यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। ये हमारा ओपनिंग का कैंडल है 9:15 का। ओपन होते ही एक वॉलेटाइल कैंडल के साथ मार्केट ओपन होता है, फिर काफ़ी टाइम तक एक रेंज में 15 मिनट का रेंज में रहता है। उसके बाद रेंज का ब्रेकआउट हुआ है, अगेन रिटेस्ट करके मार्केट ऊपर की तरफ मूव किया है। हमने भी यही प्लान किया था कि आज पुट में थोड़ा सा कम ही सिनेरियो रखें, ज़्यादा चांसेस बाइंग के ही बन रहे थे, क्योंकि वन डे के टाइम फ्रेम पे अगर हम चेक करेंगे तो मार्केट अच्छा खासा जो है एक सपोर्ट ले रहा है। ये एक सपोर्ट एरिया है और पिछले 3 दिनों से इसी जगह पे मार्केट होल्ड कर रहा है। तो यहाँ से अगर मार्केट को कंटिन्यूशन भी करना है, क्योंकि पिछले 2 और 2 4 1 5 6 दिन मार्केट ने गिरावट कंटिन्यू किया है, तो अगर बाई चांस से गिरावट कंटिन्यू करना है, यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि एक प्राइस एक्शन बिल्ड हुआ है हाई लोअर हाई का, और लोअर हाई और लोअर लो के प्राइस एक्शन बिल्ड हुआ है। तो अगर मार्केट को कंटिन्यू करना है तो फिर से मार्केट को एक रिट्रेसमेंट चाहिए होगा ऊपर की तरफ। तो मार्केट का रिट्रेसमेंट भी ले रहा है, तो कम से कम जो हमारा टारगेट है वो 40,500 तक का बनेगा। अ, उसके पीछे का मैं आपको यहाँ पे एक रिट्रेसमेंट मार्क करके दिखाऊंगा क्यों ऐसा मैं कह रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं रिट्रेसमेंट मार्क करूँगा तो 50% का लेवल में मार्क करूँगा तो 40,700 तक का मिनिमम टारगेट नज़र आ रहा है। और फिर अगर गोल्डन रेशियो हम देखेंगे तो 41,000 तक का एक रिट्रेसमेंट हमें चाहिए। तो अभी थोड़ा सा मैं बुलिश हूँ, मार्केट को अगर नीचे भी जाना है तो एक पुल बैक लेके एक ऊपर की तरफ जाके फिर से मार्केट को गिरना चाहिए। बहुत ज़्यादा अगर हरी में है मार्केट गिराने के लिए परेशान हो रहा है, गिरने के लिए परेशान हो रहा है, तो भी यहाँ पे हॉल्ट करना चाहिए, साइडवेज होके फिर से चाहे मार्केट ब्रेकडाउन करे। तो हमारे पास जो लेवल है ब्रेकडाउन का वो है 39,700 का। 39,700 के नीचे अगर मार्केट सस्टेन करेगा तो हम थोड़ा सा वीक हो जाएंगे, मंदी की तरफ चल पड़ेंगे। अभी फ़िलहाल मार्केट ने लास्ट टाइम पे जो बाइंग दिखाया है वो समझ में आ रहा है कि मार्केट थोड़ा सा बुलिश होना चाह रहा है। यहाँ पे 800 का एक लेवल है, यहाँ पे अगर हम बात करेंगे, सॉरी यहाँ पे अगर हम बात करेंगे नीचे 800 का लेवल हमने डिस्कशन किया था लास्ट, 800 के लेवल के नीचे आज मार्केट आया था, लेकिन क्लोजिंग हमें नहीं मिल पाया है 800 के नीचे। तो कल भी अगर 800 के नीचे, 800 टू 750 तक के नीचे क्लोजिंग अगर मिलेगा तभी हम एक सेलिंग के साइड में अभी जाएंगे। फिलहाल अभी हम बाइंग साइड में ही रहते हैं। बाइंग हम कहाँ पे करेंगे, यहाँ पे अगर हम डिस्कशन करें, मार्केट फ्लैट खुल रहा है, फ्लैट खुल रहा है या फिर थोड़ा बहुत गैप डाउन खुल रहा है 250 के ऊपर ऊपर रहना चाहिए। अगर 250 के ऊपर ऊपर है तो हम कहीं पे भी यहाँ पे इस एरिया में बाइंग कर सकते हैं। थोड़ा बहुत गैप अप खुलता है तो भी बाइंग का सिनेरियो रहेगा। सर आपको वेट करना है प्राइस एक्शन के लिए। फाइव मिनट का टाइम फ्रेम आप और पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम आप वेट कर सकते हैं। फर्स्ट कैंडल के अकॉर्डिंग हम उसको प्लान कर लेंगे। अगर हम बात करें मार्केट गैप डाउन बड़ा खोल दे रहा है, यानी कि ये जो लास्ट स्विंग है इस स्विंग के नीचे आ जा रहा है, फोर्टी थाउजेंड सेवेंटी रुपीज़ के नीचे आ जा रहा है, देन हम एक सेलिंग साइड में प्लान करेंगे। टारगेट हमारा वही एट हंड्रेड तक का ही रहेगा, एट हंड्रेड टू सेवन एट्टी तक का टारगेट हमारा रहना चाहिए। सेवन एट्टी तक नीचे अगर ट्रेड करना स्टार्ट करेगा तभी हम थोड़ा सा ज़्यादा अग्रेसिव सेलिंग करेंगे। अभी सेलिंग के टाइम हमारा क्वांटिटी कम होना चाहिए, बाइंग के टाइम में हमारा क्वांटिटी थोड़ा सा सही हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखिएगा होल्डिंग वाली बाइंग की हम डिस्कशन नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे एक पुल बैक ले रहा है मार्केट। अब कंफर्म कैसे होगा कि मार्केट पुल बैक नहीं रिट्रेसमेंट है, वो वन डे के टाइम फ्रेम में आपको शो हो जाएगा। मार्केट क्या करेगा, ऊपर की तरफ जाएगा, यहाँ तक कहीं मान लीजिए यहाँ तक कहीं मार्केट ऊपर के लिए तरफ ट्रैवल किया, यहाँ से ऊपर निकलना शुरू किया, यहाँ तक किया, मार्केट फिर से नीचे की तरफ पुल करेगा। जब नीचे की तरफ मार्केट आएगा, पुश करेगा मार्केट, तो इस बार क्या करेगा, ये जो नीचे नया लो, ये लो है ना, इस लो के ऊपर से कहीं बाउंस बैक कर देगा। देन हम समझेंगे कि यहाँ ट्रेंड जो है वो रिवर्स हो गया है, अब मार्केट ऊपर की तरफ कंटिन्यू कर सकता है। तभी हम एक पोजिशनल बाइंग के लिए जाएंगे। अभी हमारे लिए पोजिशनल बाइंग का मौका नहीं है, बट इंट्राडे में आपको बाइंग का सिनेरियो थोड़ा दिखा सकता है। Nifty की अगर हम बात करेंगे, Nifty में क्या कर रहा है, Nifty आज एक बेरिश कैंडल बना दिया है, लास्ट वाले टाइम पर रिजेक्शन मिला है, लेकिन हाँ यही जहाँ पे आज मार्केट खड़ा हुआ है, जहाँ पे क्लोज हुआ है, ये पूरा का पूरा एरिया एक सपोर्ट एरिया, एक डिमांड एरिया है। यहाँ से मार्केट को पास डिमांड मिला था, तो इसी एरिया के आसपास अगर मार्केट रहता है एक दो दिन तीन दिन और, तो थोड़ा सा हम साइडवेज समझ रहे हैं Nifty को। ऊपर सिक्स हंड्रेड का लेवल, नीचे थ्री हंड्रेड का लेवल, इस रेंज के बीच में मार्केट थोड़ा साइडवेज एक वॉलेटिलिटी क्रिएट करता हुआ मिल सकता है। फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे हम कहाँ पे ट्रेड करेंगे, मैं यहाँ पे एक बार आऊँगा और यहाँ हम अगर डिस्कस करेंगे, रिमूव ऑल ड्राइंग करते हैं हम। यहाँ हमारे पास एक लेवल है, देखिए फोर हंड्रेड के ऊपर का लेवल फोर हंड्रेड फोर्टी और उसके थोड़ा सा ऊपर फोर हंड्रेड एट्टी का लेवल। अगर फोर हंड्रेड एट्टी के ऊपर मार्केट सर्वाइव कर जाए अप्रॉक्स अप्रॉक्स फिफ्टीन मिनट या फिर आधा घंटा, देन हम बाइंग साइड में प्लान करेंगे। अभी थोड़ा सा इसके बीच में मार्केट मोमेंटम कर सकता है, एक सेलिंग साइड के लिए अप्रोच करेगा, ऊपर जाएगा, ऊपर से फिर से सेलिंग आएगा, यानी कि वॉलेटिलिटी क्रिएट करेगा। तो Nifty को ट्रेड करना थोड़ा सा मैं अवॉइड करूंगा, बड़ा रिवर्सल मैं कम मारूंगा जब सिक्स हंड्रेड के ऊपर मार्केट सस्टेन करना स्टार्ट करेगा। तो अगर फ्लैट खुल रहा है तो Nifty को आप अवॉइड कर सकते हो। थोड़ा बहुत गैप अप खुल रहा है, फोर एट्टी का लेवल क्रॉस कर रहा है, तो सिक्स हंड्रेड के टारगेट के लिए ट्रेड लिया जा सकता है। stocks की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हमारे पास रहेगा आरबीएल बैंक। आरबीएल बैंक में आज थोड़ा सा अलग स्टॉक मैंने चूज़ कर लिया है और मुझे अच्छा लगा ये स्टॉक बेसिकली। यहाँ पे अगर आरबीएल बैंक का आप स्ट्रक्चर देखोगे तो आपको भी अच्छा लग जाएगा। तो एक बार रिमूव कर ले रहा हूँ मैं ऑल ड्राइंग एंड यहाँ पे वन आवर या फोर आवर के टाइम फ्रेम में आपको सही समझ में आएगा। अब देखिए वन आवर का टाइम फ्रेम मैंने लगाया, यहाँ पे hit kind of W pattern कर रहा है मार्केट, लगातार प्राइस एक्शन बना के नीचे की तरफ आया।
उसके बाद यहाँ पे मार्केट सपोर्ट ले रहा है एग्जैक्टली वैसे ही जैसे bank nifty में डिस्कस हमने किया। अब यहाँ पे इसका एम पैटर्न थोड़ा सा नज़दीक है, अगर एक सौ पचपन रुपये के ऊपर एक दिन, दो दिन, तीन दिन में मार्केट क्लोजिंग दे दे रहा है हमें 155 के ऊपर, तो हम एक बाइंग साइड के लिए प्लान करेंगे। हमारा टारगेट काफ़ी अच्छा यहाँ पे मिल सकता है, फाइव टू टेन परसेंट तक का टारगेट भी देखने को मिल सकता है कुछ ही दिनों में। तो ये अगर ब्रेकआउट कर रहा है, हम एक बाइंग साइड के लिए प्लान करेंगे। सेम हम सेलिंग भी कर सकते हैं, अगर वन फिफ्टी रुपीज़ का लेवल ये ब्रेकडाउन करेगा, वन फिफ्टी पॉइंट सेवेंटी का लेवल ब्रेकडाउन करेगा, तो हम सेलिंग साइड में भी प्लान कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास टीसीएस रहेगा। टीसीएस थोड़ा सा अच्छा लगा मुझे आज, आज मैंने सेलिंग साइड में डिस्कस किया था, काफ़ी अच्छा खासा गिरावट आया है। यहाँ पे कहीं हमारा सेलिंग डिस्कस हुआ था थ्री थ्री एट वन के नीचे और काफ़ी सुंदर गिरावट आया है। अभी मैं अगर पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में इसको लेके आऊँ तो अभी भी देखिए यहाँ पे ऊपर के लेवल से एक ट्रेंड लाइन टाइप का सेलिंग बन रहा है, तो डिसेंडिंग पैटर्न हम इसको कह सकते हैं। इसमें फिर से सेलिंग किया जा सकता है अगर थ्री थ्री वन सिक्स के नीचे निकल रहा है। बाइंग हम अभी थोड़ा सा अवॉइड करेंगे, लेकिन अगर आपको बाइंग करना है तो ये थ्री थ्री फाइव जीरो के ऊपर अगर निकलेगा तो हम बाइंग साइड में प्लानिंग कर सकते हैं। होप करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। डिस्क्रिप्शन में angel, Upstox, Alice Blue and बहुत सारे ब्रोकिंग में demat account ओपनिंग के लिंक है। हमारे लिंक से अगर demat account ओपन करवाते हो तो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हम आपको अपने प्रीमियम ग्रुप में ऐड कर लेंगे। Thank you.